Hello my dear students, मैं हूं prateek Tanwar. Welcome to best English classes. और आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा मोस्ट इंपॉर्टेंट idioms, एग्जाम्स में सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले मुहावरे जो बार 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 हर एग्जाम में रिपीट होते हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, इन्हें कहीं पे लिख लें, इन्हें अच्छे से याद कर लें। आइए शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला इडियम है इन द सेम बोट। जब हम कहते हैं we are in the same boat, तुम और हम एक ही नाव में सवार हैं, यानी तेरी और मेरी समस्या एक ही है, तेरी मेरी प्रॉब्लम एक ही है। We are in the same boat. Next idiom है इंस एंड आउट्स। जब हम कहते हैं I know all your ins and outs, मैं तुम्हारे सारे इंस एंड आउट्स जानता हूं, यानी मैं तुम्हारे सारे राज जानता हूं, तुम्हारे सारे सीक्रेट्स जानता हूं, तुम्हारे अंदर बाहर की सब बातें मुझे पता हैं। I know all your ins and outs. Next idiom है आयरनी ऑफ फेट। फेट यानी भाग्य और आयरनी यानी विडंबना। आयरनी ऑफ फेट यानी भाग्य की विडंबना। जैसे कल तक कोई बहुत अमीर था पर अब लुट गया, बर्बाद हो गया। देखो कल तक कार में घूमता था, आज साइकिल पे घूम रहा है। आयरनी ऑफ फेट, भाग्य की कैसी विडंबना है ये। ओके, नेक्स्ट इडियम है इट इज नो पिकनिक। ये कोई पिकनिक मनाने जैसा आसान काम नहीं है। इट्स नो पिकनिक, ये भी एग्जाम्स में पूछा जाता है। अगला है इचिंग पाम। इचिंग पाम का अर्थ होता है रिश्वत लेने की इच्छा। हथेली में खुजली हो रही है यानी रिश्वत लेने का मन कर रहा है। अक्सर बोलते हैं ही हैज इचिंग पाम, उसकी खुजली वाली हथेली है, यानी उसे रिश्वत लेना बहुत पसंद है। इचिंग पाम। नेक्स्ट इडियम है इट्सी बिट्सी। इट्सी बिट्सी का मतलब होता है छोटी मोटी बातें। ऐसी इट्सी बिट्सी बातों पर परेशान मत हुआ करो, ऐसी इट्सी बिट्सी बातों के लिए मुझसे शिकायत मत किया करो। इट्सी बिट्सी यानी छोटी मोटी बातें। नेक्स्ट इडियम है जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स। तो एक बड़ा मुहावरा है jack of all trades is master of none, यानी कि जो हर काम सीखने की कोशिश करता है वो किसी भी एक काम में एक्सपर्ट नहीं हो पाता। बट इसी मुहावरे का एक छोटा रूप है जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स। सिर्फ इतना ही बोलते हैं jack of all trades. Trades यानी काम, और हर काम में जैक है ये, मतलब हर काम में एक्सपर्ट है ये।
हम उर्दू में कहते हैं हरफन मौला, यानी हर काम में एक्सपर्ट। तो हर काम में जो तेज़ होता है उसे हम कहते हैं जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स। इसे अच्छे से याद कर लीजिए। नेक्स्ट है जेल बर्ड। जेल बर्ड यानी जेल की चिड़िया। जेल की चिड़िया किसको कहते हैं? जो इंसान अक्सर जेल जाता रहता है, जिसे अक्सर पुलिस ले जाती है पकड़ के, ऐसे को बोलते हैं jail bird. He is a jail bird, जो अक्सर फ्रीक्वेंटली जेल जाता रहता है। नेक्स्ट इडियम है कंगारू कोर्ट। ये भी एग्जाम्स में काफ़ी बार पूछा गया है। कंगारू कोर्ट का मतलब है गैर कानूनी अदालत, यानी इलीगल रूप से कहीं पर अपनी हुकूमत चलाना, अपनी पैरेलल गवर्नमेंट चलाना और किसी एरिया पे रूल करना, वहाँ पे राज करना इलीगल तौर पे, अपने हिसाब से वहाँ पे डिसीजन देना, ये होता है कंगारू कोर्ट। नेक्स्ट है कीप पेस। पेस का मतलब होता है गति। कीप पेस विद मी मतलब अपनी गति बढ़ाओ, मेरी बराबरी करो। कीप पेस विद मी। जैसे यदि कोई टीचर बहुत स्पीड से पढ़ा रहा है और वो स्टूडेंट्स को कहता है कि आप भी अपने लिखने की स्पीड बढ़ाओ, समझने की स्पीड बढ़ाओ, तो वो क्या कहेगा? कीप पेस विद मी। या फिर यदि कोई दो लोग मॉर्निंग वॉक पे गए हुए हैं और एक तो तेज़ी से चल रहा है, दूसरा हाँफ रहा है, पीछे पीछे आ रहा है, तो आगे चलने वाला पीछे चलने वाले को कहेगा कीप पेस विद मी, अपनी स्पीड बढ़ाओ, मेरे बराबर बराबर चलो। सो फ्रेंड्स, ये थे कुछ idioms जो हर एग्जाम में पूछे जाते हैं और आगे भी आने की इनकी बहुत पॉसिबिलिटी है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, आप इन्हें कहीं नोट डाउन करें और अच्छे से लर्न करें। आज के लिए बस इतना ही। यदि चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना प्लीज़ और बेल बटन को हिट करना ताकि सारी नोटिफिकेशन तुम्हें मिल पाए। आगे भी ऐसे बहुत सारे वीडियो लेकर आऊँगा। एक लाइक तो बनता है बॉस। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी देना। कोई ईडियम पूछना चाहो तो वहाँ पूछ सकते हो और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे व्हाट्सएप पे शेयर भी कर देना। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। Thank you so much.